Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड, ठीक है, जो कि आपका Chemistry Bsc पार्ट सेकंड, ठीक है, Bsc फर्स्ट ईयर और आपका सेकंड सेमेस्टर है, सेमेस्टर आपका सेकंड है और आपका फर्स्ट ईयर है, ठीक है। तो इसमें हमने एक से दो क्वेश्चन तक डिस्कस कर लिया है, ठीक है। Long answer type, long answer type question हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर। तो पहला और दूसरा हमने डिस्कस कर लिया है। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड, ठीक है, जो कि पूछ रहा है सुक्रोज के गुण तथा संरचना समझाइए। सुक्रोज के गुण तथा संरचना समझाइए। ये आपसे पूछ सकता है कि और या सुक्रोज पर टिप्पणी कीजिए, टिप्पणी कीजिए, ठीक है। तो इस तरह से पूछ सकता है, ठीक। सुक्रोज के गुण तथा संरचना समझाइए, या आपसे पूछ लेगा कि सुक्रोज पर टिप्पणी लिखिए या टिप्पणी कीजिए। तो चलिए हम बात करते हैं सुक्रोज की। सुक्रोज के गुण, सबसे पहले हमने क्या पढ़ना है, सुक्रोज के गुण पढ़ना है, ठीक है। प्रॉपर्टी ऑफ सुक्रोज, रंगहीन, मीठे, स्वाद वाला। कैसा होता है सुक्रोज? रंगहीन, यानी कि इसका कोई कलर नहीं होता, कलरलेस होता है। और स्वाद कैसा होता है? मीठा। और कैसा होगा? क्रिस्टलीय ठोस, ठीक है। कैसा होगा? चीनी की तरह, मतलब क्रिस्टलीय ठोस होगा, ठीक है। पानी में विलेय, पानी में कैसा होगा? विलेय, पानी में डालने पर ये घुल जाएगा, ठीक है, घुलनशील होता। और इसका गलनांक कितना होता है? 160 डिग्री सेंटीग्रेड। विशिष्ट घूर्णन कितना होता है इसका? Plus sixty five, sixty six point five degree. ये आपको विशिष्ट घूर्णन इसका याद रखना है, ठीक है, सिक्सटी सिक्स पॉइंट फाइव। नंबर एक, ऊष्मा का प्रभाव क्या होता है इस पर? इफेक्ट ऑफ हीट। गर्म करने पर पिघलता है, जब इसको गर्म किया जाता है तो ये धीरे धीरे पिघलने लगता है। और ठंडा करने पर, ठंडा करने पर क्या हो जाता है? शीशे के समान एक पदार्थ मिश्री बनाता है। क्या बनाता है? शीशे के समान एक पदार्थ मिश्री बनाता है, ठीक है, वार्लिश शुगर जिसे कहते हैं। और 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करने पर जल खोकर क्या बनाता है? कैरो, कैरामेल बनाता है। क्या बनाता है? जब इसको 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म किया जाता है, हीट किया जाता है, तो इसके अंदर जो भी जल की मात्रा होती है उसको खोकर क्या बनाता है? कैरामेल बनाता है, ठीक है। ये आपका क्या हो गया? सुक्रोज। ये हो गया आपका सुक्रोज। इसको हीट किया कितने पर? 200 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक, ठीक है, 200 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक जब इसको हीट किया जाएगा तो इसमें जो भी जल की मात्रा होगी, ठीक है, एच टू ओ जितना भी होगा वो बाहर निकल जाएगा आपका, ठीक है। तो यहाँ पर कितने हैं? 11 मॉलिक्यूल एच टू ओ के हैं और 12 क्या बच गए आपके पास? कार्बन, जिसे हम क्या कहते हैं? कैरामेल कहते हैं। क्या कहते हैं? कैरामेल बन गया, ठीक है। या इसको कहते हैं शुगर चारकोल। क्या कहते हैं? शुगर चारकोल। ये कब बनता है? जब सुक्रोज को 200 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक पर गर्म किया जाता है तो कैरामेल या शुगर चारकोल बनता है और जो भी पानी होता है वो बाहर निकल जाता है, ठीक।
अगला है जल अपघटन, ठीक है, हाइड्रोलिसिस, किसका? सुक्रोज का। सुक्रोज का जब जल अपघटन करते हैं तो क्या बनता है यहाँ पर? ग्लूकोज और फ्रक्टोज, दो चीजें बनती हैं, ठीक है। ये आपका आ गया सुक्रोज, ठीक है, C twelve H twenty two O eleven, C C बारह एच बाईस ओ ग्यारह, ये आपका सुक्रोज का सूत्र होता है। इसका क्या कर दिया? जल अपघटन, ठीक है, in the presence of acid. तो क्या बनेगा? एक ग्लूकोज बन जाएगा आपका, दूसरा क्या बन जाएगा? फ्रक्टोज, ठीक है। दो मॉलिक्यूल बनते हैं, ग्लूकोज और फ्रक्टोज। कब? जब हम सुक्रोज का जल अपघटन कर देते हैं या जल के साथ में उसकी क्रिया कर देते हैं, ठीक है। कह रहा ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज के मिश्रण को प्रतीप शर्करा, क्या कहते हैं? प्रतीप शर्करा कहते हैं, ठीक है, इन्वर्ट शुगर कहते हैं, ये तो आपको ध्यान रखना है। इन दोनों के मिश्रण को क्या कहते हैं? प्रतीप शर्करा या इन्वर्ट शुगर कहते हैं। थर्ड क्या है? ऑक्सीकरण, ऑक्सीडेशन, किसका? सुक्रोज का ऑक्सीडेशन करने पर क्या होगा? ये आपका हो गया सुक्रोज, ठीक है, इसका ऑक्सीडेशन कर दो। ऑक्सीडेशन मतलब कि क्या होगा? इसमें ऑक्सीजन का जुड़ना, ऑक्सीडेशन, ऑक्सीजन का जुड़ना, हाइड्रोजन का निकलना, ये सभी क्या होते हैं? ऑक्सीजन के ऑक्सीडेशन के लक्षण होते हैं, ठीक है, यानी कि ये कुछ कंडीशंस होती हैं। तो ऑक्सीजन इसमें जुड़ जाएगा, जहां जहां पर भी इसमें सी एच ओ ग्रुप पाया जाएगा, क्या सी एच ओ ग्रुप पाया जाएगा, वहां ऑक्सीजन जाके इसको क्या बना देगा? सी डबल ओ एच बना देगा। क्या बना देगा? सी डबल ओ एच, ठीक है। तो इसमें छः आपके सी एच ओ ग्रुप पाए जाते हैं, तो उसको क्या कर देगा? सी डबल ओ एच में वो कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। तो छः सी डबल ओ एच आपको मिल जाएंगे, ठीक है, कितने? छः बार C double O H, C double O H group आपको मिल जाएंगे, और प्लस क्या बचेगा इसमें? जल, ठीक है, क्या बच जाएगा? जल बच जाएगा, ठीक है। जब हम इसका ऑक्सीडेशन करते हैं किसकी उपस्थिति में? एच एन ओ थ्री, ठीक है, नाइट्रिक अम्ल की उपस्थिति में ऑक्सीडेशन करने पर आपको क्या मिलता है? ऑक्सैलिक एसिड प्राप्त होता है, ठीक है, oxalic acid C double O H का होल ट्वाइस, ठीक है, सी डबल ओ एच का होल ट्वाइस। ये कितना होता है आपका? छः होते हैं। कितने मॉलिक्यूल बनते हैं इसके? छः बनते हैं। अब क्या करना है? इसका निर्जलीकरण करना है। क्या करना है? डिहाइड्रेशन करना है इसका, ठीक है, किसका? ग्लूकोज का। जब आप ग्लूकोज का डिहाइड्रेशन करोगे, निर्जलीकरण करोगे, ये आपका क्या आ गया? सुक्रोज, ठीक है, सुक्रोज का डिहाइड्रेशन किसकी उपस्थिति, किसके साथ में करते हैं? H two S O four के साथ में। तो यहाँ पर क्या होगा, जितना इसमें वाटर होगा, ठीक है, जितना भी इसमें एच टू ओ होगा वो बाहर निकल जाएगा, ठीक है, ये आपका वाटर बाहर निकल गया। और क्या बच रहा था आपका यहाँ? कैरामेल, ठीक है, जिसे हम क्या कह रहे थे, कैरामल आपका यहाँ पर बन रहा था, ठीक है, इसी को क्या कह रहे थे? Sugar charcoal, sugar charcoal, sugar charcoal, ठीक। अब देखो ये आपका जो शुगर चारकोल बचा या कार्बन बचा, इसको हमने क्या कर दिया, दोबारा से H two S O four के साथ में ट्रीट कर दिया। जब दोबारा से आप H two S O four के साथ में इसको ट्रीट करोगे तो आपका क्या बन जाएगा, यहाँ पर आपका कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगा और सल्फर डाइऑक्साइड बन जाएगा और एच टू ओ बन जाएगा, ठीक है। तीन आपको कंपाउंड दोबारा से मिल जाएंगे। जब हमने क्या कर दिया, शुगर चारकोल का दोबारा से H two S O four के साथ में रिएक्शन कर दी तो क्या मिल जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड और एच टू ओ मिल जाएगा, ठीक है।
अब कह रहा है एच सी एल के साथ क्रिया। नेक्स्ट क्या है, एच सी एल के साथ जब हम रिएक्शन करते हैं सुक्रोज की तो क्या बनता है, ये आपका आ गया सुक्रोज, और ये concentrated H two S O, H C L sorry. तो इसकी जब इसके साथ में रिएक्शन करोगे तो क्या बन जाएगा, एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल बन जाएगा, दूसरा क्या बन जाएगा आपका फ्रक्टोज, ग्लूकोज और फ्रक्टोज आपका यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है। तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज जब बन जाएगा तो इसकी रिएक्शन दोबारा से हमें किसके साथ करनी है, फर्दर इनकी रिएक्शन हमें किसके साथ में करनी है, एच सी एल के साथ में। जब एच सी एल के साथ में रिएक्शन करोगे तो आपको कुछ इस तरह का मॉलिक्यूल मिलेगा, ठीक है। क्या मिलेगा, कुछ इस तरह का मॉलिक्यूल मिलेगा, ठीक है। पहला कार्बन, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा। तो दूसरे और पांचवें कार्बन के बीच में ऑक्सीजन रिंग बन जाएगी, ठीक है। क्या बन जाएगी, एक ऑक्सीजन रिंग बन जाएगी, ठीक है, ये इस तरह से। अब इसके बाद दोबारा से इसको जब एच सी एल के साथ में ट्रीट करोगे कॉन्सेंट्रेटेड H two S O four के साथ, तो क्या बन जाएगा आपका ल्यूबुलिनिक एसिड। क्या बन जाएगा, ल्यूबुलिनिक एसिड बन जाएगा, और साथ ही साथ क्या बनेगा इसका एच सी डबल ओ एच, जिसे हम कहते हैं फॉर्मिक एसिड। क्या बनेगा, फॉर्मिक एसिड बन जाएगा, ठीक है, H C double O H. तो ये आपका क्या हो गया, एच सी एल के साथ में अभिक्रिया हो गई, ठीक है, किसकी, सुक्रोज की। नेक्स्ट कह रहा है मैथिलीकरण, क्या है, नेक्स्ट है आपका मैथिलीकरण। तो ऑक्टामेथिल सुक्रोज बनता है जब इसका मैथिलीकरण किया जाता है, मतलब सी एच थ्री के साथ में रिएक्शन की जाती है तो क्या बनता है, ऑक्टामेथिल सुक्रोज बनता है। इसी तरह से क्या है अब अगला एसिटिलीकरण, ठीक है, एसिटाइलेशन। तो एसिटिली, एसिटिलीकरण में क्या होता है, एसिटिलीकरण में क्या बनेगा आपका, यहाँ पर आपका ऑक्टा एसिटिल सुक्रोज बन-, बनेगा, ठीक है। मैथिलीकरण में क्या बनेगा, ऑक्टा मेथिल सुक्रोज, और एसिटिलीकरण में क्या बनेगा आपका, ऑक्टा एसिटिल सुक्रोज बनेगा, ठीक है। तो ये आपका कुछ हो गया सुक्रोज, इसकी रिएक्शन कर दो एसिटिल के साथ में, ठीक है, एसिटिल क्लोराइड। तो इसके साथ जब रिएक्शन करोगे आप तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका एस-, ऑक्टा एसिटिल, क्या, ऑक्टा एसिटिल सुक्रोज, और साथ ही साथ क्या निकलेंगे यहाँ पे eight molecule of H C L. Octa acetyl यानी कि जो C H three C O group लगा हुआ है ये कितने आपके आठ हैं, तो इसी को कहते हैं ऑक्टा, क्या कहते हैं, ऑक्टा। और इसमें भी क्या होता है, इसमें, इसमें आपके केवल सी एच थ्री ग्रुप लगे होते हैं, कितने लगे होते हैं ये, आठ लगे होते हैं, ठीक है। तो उसको हम कहते हैं ऑक्टा मेथिल सुक्रोज। नेक्स्ट क्या है आपका, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ अभिक्रिया, रिएक्शन विद कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो ये आपका सुक्रोज है, सुक्रोज ये रिएक्शन करेगा किसके साथ में, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ में रिएक्शन करके क्या बनाता है, कैल्शियम सुक्रो, सुक्रोसेट बनाता है। क्या बनाता है, कैल्शियम सुक्रोसेट, ठीक है। तो यहाँ पर ये कितने हैं, थ्री सी ए ओ, कितने हैं, थ्री सी ए ओ, और ये क्या है आपका सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, कैल्शियम प्लस इसमें क्या मिला दिया है, स-, अ, कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है। ये क्या है आपका ग्लू सुक्रोज, और इसमें मिला क्या हुआ आपका कैल्शियम ऑक्साइड, तो ये क्या बन जाएगा, कैल्शियम सुक्रोसेट बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जितना भी पानी होगा तो तीन मॉलिक्यूल पानी के बाहर निकल जाएंगे। अब हमें बात करनी है कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि संरचना, सुक्रोज की संरचना के बारे में अगर हम बात करें तो संरचना क्या कहती है सुक्रोज की संरचना, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन। नंबर एक सुक्रोज, सुक्रोज का आणविक सूत्र क्या होता है, अभी आपने देखा था सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, ये क्या होगा इसका आणविक सूत्र हो गया, ठीक है, याद रखना है। दूसरा कह रहा है तनु अम्लों की उपस्थिति में जल अपघटित होकर, तनु अम्लों की उपस्थिति में यानी कि अम्लों के साथ में क्या होता है, जल अपघटित होकर एक अणु ग्लूकोज तथा एक अणु क्या बनाता है, फ्रक्टोज बनाता है, ठीक है। जलो तनु अम्लों की उपस्थिति में ये जल अपघटित होकर क्या बनाएगा, एक अणु आपका ग्लूकोज का बनाएगा और दूसरा किसका बनाएगा, एक अणु फ्रक्टोज का बनाएगा। स्पष्ट है कि सुक्रोज का अणु एक अणु ग्लूकोज तथा एक अणु फ्रक्टोज से बना होता है, ठीक है। ये क्या होगा आपका ग्लूकोज होगा प्लस दूसरा क्या होगा आपका फ्रक्टोज, तो ये दोनों क्या बनाते हैं, सुक्रोज, ठीक है। तो इससे स्पष्ट है क्या कि जो सुक्रोज होता है उसमें एक अणु आपका क्या होता है ग्लूकोज का, दूसरा अणु किसका होता है, फ्रक्टोज का होता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। कहने का मतलब यही है कि ये जो आपका सुक्रोज होता है ये क्या होता है, डाइमर होता है, ठीक है। क्या होता है, डाइसेकेराइड इसको कह सकते हैं। और ग्लूकोज फ्रक्टोज आपके कह सकते हैं मोनोसेकेराइड होते हैं, ठीक है, पॉलीहाइड्रोक्सी। सी बारह एच बाईस ये क्या हो गया आपका सुक्रोज, जल अपघटन कर दो तो क्या बन जाएगा, एक आपका ग्लूकोज बन जाएगा, दूसरा क्या बन जाएगा आपका फ्रक्टोज बन जाएगा, ग्लूकोज और फ्रक्टोज। थर्ड कह रहा है ये फेलिंग विलयन और टॉलिन अभिकर्मक के साथ क्रिया नहीं कर सकता, ठीक है, किसके साथ, फेलिंग विलयन और टॉलन अभिकर्मक के साथ में ये क्रिया नहीं करता है, और ना ओसाजोन बनाता है, क्या बनाता है, ना ही ओसाजोन बनाता है। इससे पता चलता है कि ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज दोनों के अपचयित समूह, एक क्या होता है आपका सी एच ओ और दूसरा क्या होता है सी ओ, सुक्रोज में अनुपस्थित हैं, ठीक है, जो कि ग्लूकोज में, ग्लूकोज और फ्रक्टोज में, ग्लूकोज और फ्रक्टोज में आपका क्या था, एल्डिहाइड और कीटोन ग्रुप प्रेजेंट था, लेकिन यहाँ पर क्या है, एल्डिहाइड और कीटोन ग्रुप कैसे हैं, अनुपस्थित हैं, ठीक है, कैसे हैं, अनुपस्थित हैं, और दोनों एक दूसरे से अपने सी एच ओ तथा सी डबल वन ओ से जुड़े हैं। दोनों किससे जुड़े होते हैं, जो फर्स्ट कार्बन पे एक पे क्या लगा होता है आपका सी एच ओ ग्रुप लगा होता है, ठीक है, और दूसरा जो होता है ग्लूकोज हो गया आपका, फ्रक्टोज की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है सी एच टू ओ एच और दूसरे कार्बन पे आपका लगा रहता है सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। तो इनका ये दोनों आपस में कुछ इस तरह से जुड़े रहते हैं, ठीक है। यहाँ से ये बॉन्ड टूट जाएगा और ये ऑक्सीजन इससे इस तरह से जुड़ा रहा होगा, ठीक है, दिख रहा है, ये ऑक्सीजन, ऑक्सीजन दूसरे कार्बन से जुड़ा रहा होगा।
थर्ड कह रहा है एसिटिलीकरण करने पर सुक्रोज ऑक्टा एसिटिल व्युत्पन्न बनाता है, इसमें आठ ओ एच समूह की पुष्टि होती है, ठीक है। ऑक्टा एसिटिल व्युत्पन्न बनाता है जिसमें आठ ओ एच समूह की उपस्थिति का पता लगता है, ठीक है। इससे पता चलता है कि इसमें आठ ओ एच समूह आपके प्रेजेंट है, वो आठ हट जाते हैं, उसकी जगह पे क्या आ जाता है आपका एसिटिल ग्रुप आ जाता है, ठीक है, C H three C O C O. Next कह रहा है अनेक गुणों के आधार पर यह ज्ञात होता है कि सुक्रोज के सुक्रोज के ग्लूकोज अवयव अल्फा ग्लाइकोसिडिक बंध और फ्रक्टोज अवयव में बीटा बंध बनता है, ठीक है। सुक्रोज के ग्लूकोज अवयव, उसका जो ग्लूकोज अवयव होता है उसमें क्या बनता है, अल्फा ग्लाइकोसिडिक बंध, और जो आपका फ्रक्टोज अवयव होता है उसमें क्या बनता है, बीटा बॉन्ड बनता है, ठीक है, बीटा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, ये दोनों बंध बनते हैं, ठीक है। कह रहा पूर्ण मेथिलीकरण कराने पर ऑक्टा मेथिल व्युत्पन्न बनता है, जो जल अपघटन करने पर टू थ्री फोर सिक्स, कौन सा टू थ्री फोर सिक्स, कब, जब हम क्या करेंगे मेथिलीकरण करने पर ऑक्टामेथिल व्युत्पन्न बनता है, जो जल अपघटन करने पर two three four six tetramethyl glucose और one three four six tetramethyl fructose देता है, ठीक है। ग्लूकोज कौन सा होगा आपका two three four six tetramethyl glucose और one three four six tetramethyl fructose देता है, कब, जल अपघटन करने पर, ठीक है। तो इनका कर दो भाई जल अपघटन, तो ये आपका आ गया ग्लूकोज, इसका जल अपघटन कर दो, तो जल अपघटन करने पर क्या मिलेगा आपका टू थ्री फोर सिक्स। तो देख लो भाई, दूसरा कार्बन ये है, तीसरा कार्बन ये, चौथा कार्बन ये और छठा कार्बन ये। दूसरे, तीसरे, चौथे और छठे कार्बन पे आपका C H two, C H three group लगा है, जिसे हम क्या कहते हैं मेथिल। कितने हैं, चार, चार को क्या कहते हैं टेट्रा, तो two four two two three four six आपका क्या हो जाएगा टेट्रा मेथिल ग्लूकोज। यहाँ पर अगर हम इसकी बात करें फ्रक्टोज की, तो इसमें क्या हो जाएगा, पहले कार्बन पे लगा हुआ है, ये तीसरे पे लगा हुआ है, चौथे पे लगा हुआ है और ये छठे पे, तो क्या हो जाएगा वन थ्री फोर सिक्स, क्या हो जाएगा one three four six tetramethyl fructose, ठीक है। तो फ्रक्टोज में क्या हो जाएगा one three four six tetramethyl fructose. उपर्युक्त अभिक्रिया से पता चलता है कि सुक्रोज में ग्लूकोज अवशेष एक अनुपात पाँच हाइड्रोक्साइड संरचना पायरेनोज है। क्या है, एक अनुपात पाँच की जो संरचना है वो कैसी है आपकी, पायरेनोज है, ठीक है। चक्रीय संरचना क्या कहलाती है, पायरेनोज कहलाती है। और फ्रक्टोज अवशेष की एक अनुपात चार यानी कि पहले और चौथे कार्बन से लगा होगा, ठीक है। ऑक्साइड संरचना आपकी क्या कहलाती है, फ्यूरेनोज कहलाती है, ठीक है। फ्रक्टोज की ऑक्साइड संरचना फ्यूरेनेज, फ्यूरेनोज और ग्लूकोज की ऑक्साइड संरचना क्या कहलाती है, पायरेनोज कहलाती है, आपको याद रखना है। कह रहा उपर्युक्त तथ्यों के आधार पर सुक्रोज को निम्न प्रकार से प्रदर्शित किया जा सकता है। ये आपका क्या बना हुआ है, सुक्रोज, ठीक है। इसका स्ट्रक्चर आप देख लो अच्छे से।
ये आपका आ गया सुक्रोज, ठीक, ये है पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा, चौथा, पांचवा और ये छठा, ठीक। इधर भी क्या होगा, पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा, चौथा, पांचवा और ये छठा कार्बन, ठीक। तो ये क्या है आपका, ये ग्लूकोज है, जिसको हम क्या कहते हैं, पायरेनोज। तो क्या हो जाएगा, अल्फा ग्लूकोपायरेनोज यूनिट। ये क्या होता है आपका फ्रक्टोज, जिसे हम क्या कहते हैं, फ्यूरेनोज कहते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, फ्रक्टोज फ्यूरेने फ्यूरेनोज यूनिट। तो यहाँ पर क्या होगा, पहले कार्बन से आपका क्या लगा रहा, क्या लगा रहता है ग्लूकोज में, C double bond O single bond H, ठीक है, यानी कि इस पे लगा होता है आपका एल्डिहाइड, एल्डिहाइड ग्रुप लगा होता है, ठीक है। और अगर हम बात करें फ्रक्टोज की तो इस पे क्या लगा होता है आपका कीटो ग्रुप लगा होता है। क्या लगा होता है, कीटो। अगर ये पहले कार्बन को छोड़कर किसी अन्य कार्बन पर, किसी मध्य कार्बन पे आपका C double bond O group लगा होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, फ्रक्टोज कहते हैं, ठीक है। पहले कार्बन पे लगा है ये सी डबल बॉन्ड ओ, तो ये आपका क्या हो जाएगा, एल्डिहाइड ग्रुप हो जाएगा। अब देखो पहले और इसके फ्रक्टोज के दूसरे कार्बन के, इनके बीच में क्या होता है, एक ऑक्साइड रिंग का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। क्या हो जाता है, ऑक्साइड रिंग का फॉर्मेशन हो जाता है। और यहाँ पर देखो फर्स्ट और फिफ्थ कार्बन के बीच, वो भी किसमें, ग्लूकोज में। ग्लूकोज में जो ऑक्साइड रिंग बनती है वो किसके बीच में बनती है, पहले और पांचवें कार्बन के बीच में। फ्रक्टोज में ऑक्साइड रिंग किसके बीच में बनती है, दूसरे और पांचवें कार्बन के बीच में, ठीक है, दूसरे और पांचवें कार्बन के बीच में। और ये ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों आपस में एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। किससे, किससे जुड़े रहते हैं, एल्डिहाइड या कीटोन ग्रुप वाले ऑक्सीजन से एक दूसरे से आपस में जुड़े रहते हैं। तो यही आपका क्या कहलाता है, पूरा आपका पायरेनोज कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा हैवर्थ 1927 के अनुसार सुक्रोज क्या था, alpha D glucopyranose pyranosyl beta D fructopyranoside, क्या था, फ्यूरेनोसाइड। अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोसिल और बीटा डी फ्रक्टोफ्यूरेनोसाइड था, क्या था, फ्यूरेनोसाइड। और इसे निम्न प्रकार से प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है, अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोसिल और अल्फा बीटा डी फ्रक्टोफ्यूरेनोसाइड, ये दोनों हैं। ये आपका क्या हो जाएगा, alpha D glucopyranose, alpha D glucopyranosyl, ठीक है। अब देखो ये है किसका सुक्रोज स्ट्रक्चर किसका, सुक्रोज का, वो भी किसने दिया था, ये हावर्थ ने दिया था, ठीक है। अब इसको क्या करा, एक रिंग फॉर्म में बना दिया आपका, ठीक है। ये आपका कौन सा हो जाएगा, पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा कार्बन।
चौथा कार्बन, पांचवा कार्बन और ये छठा कार्बन। ठीक, इधर भी आपका क्या हो जाएगा, पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा, चौथा और ये पांचवा और ये आपका क्या हो जाएगा, छठा कार्बन हो जाएगा। ठीक है, तो ये दोनों के बीच में क्या है, एक ऑक्सीजन लगा हुआ है। ठीक है, क्या लगा हुआ है, ऑक्सीजन, जो कि ग्लूकोज और फ्रक्टोज के एल्डिहाइड और कीटोन में से किसी एक का ऑक्सीजन है। ठीक है, ये आपस में दोनों एक दूसरे से लिंक रहते हैं। ठीक है, यही क्या है आपका हॉवर्थ स्ट्रक्चर है किसका, सुक्रोज का, ये आपको ध्यान रखना। ठीक है, हॉवर्थ स्ट्रक्चर ऑफ सुक्रोज इसको कहते हैं। इसके बाद कह रहे हैं यहाँ एक बात ध्यान रखने योग्य है कि सुक्रोज में फ्रक्टोज अणु वाई रूप में किसमें होता है आपका, गामा रूप में होता है। किसमें होता है, ग्लो सुक्रोज में फ्रक्टोज अणु गामा रूप में होता है। ठीक है, कौन से रूप में होता है, गामा, या किस, या कहते हैं इसको फ्यूरेनोज कहते हैं, इसमें रहता है। ठीक है, जो जल अपघटित होने पर शीघ्र पायरेनोज रिंग में बदल जाता है। किसमें बदल जाता है, पायरेनोज रिंग में बदल जाता है। सुक्रोज की इस संरचना की पुष्टि अन्य भौतिक गुणों, रासायनिक गुणों तथा इसके संश्लेषण से भी हो जाती है। ठीक है, इससे पता चलता है कि हाँ यह क्या है आपका सुक्रोज है। तो ये तो था सुक्रोज की संरचना या सुक्रोज पर टिप्पणी। I hope कि आपको समझ में आया होगा। बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। और चैनल को कर लेना है आपको सब्सक्राइब। ठीक है, और अगर आपको किसी भी अन्य प्रकार के नोट्स चाहिए और वीडियो का प्लेलिस्ट चाहिए तो इसकी साइट है W W dot paper hacker dot in पे जाकर आप जो भी आपको चाहिए सभी वीडियोज़ के प्ले, प्लेलिस्ट मिल जाएंगे आपको यहाँ पर, और किसी भी वीडियो का पीडीएफ फॉर्म भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.